तो अगर आप हैं एक यूट्यूबर या फिर यूट्यूब पर चैनल स्टार्ट करने की सोच रहे हैं तो ये विडियो है आपकी लिए परफेक्ट क्योंकि इस विडियो में हम बात करने वाले हैं कुछ ऐसे टूल्स की, कुछ ऐसे प्लेटफॉर्म्स की जो की आपके आने वाले हैं बहुत ही जादा काम आपकी इस यूट्यूब जर्नी में और सबसे अमेजिंग चीज कि ये सारे टूल्स जो आज विडियो में आप देखेंगे वो सारे सारे फ्री टूल्स हैं और अगर आप इन टूल्स को सही तरीके से यूज करते हैं तो आपका चानल काफी जल्दी और काफी जादा हाइट्स पे ग्रो कर सकता है तो चलिए जानते हैं वो कॉण से टूल्स जो हम खुद भी यूज करते हैं और आपके साथ शेयर करना चाहते हैं इसी के साथ ही अगर आप practically हमारे साथ दिजिटल मार्केटिंग या फिर यूटुब मार्केटिंग या SEO सीखना चाहते हैं तो description box में आपको form का link मिल जाएगा, उस form को fill कीजिए और हमारे हर एक batch में आपको मिल रही है two days की free demo classes तो make sure करें कि वो demo classes आप ज़रूर attend करें और हमारे साथ live training लेने का मौका पाएं हमारे सारे batches आते हैं with a valid certification जो कि आपके resume को करेगा और भी जादा boost चलिए अब बात करते हैं उन free YouTube tools की that you should definitely know तो सबसे पहला tool और मैं इसको कहूंगी ये एक बहुती underrated tool है underrated का मतलब है कि बहुत जादा इसको लोग use नहीं करते हैं बट उनको करना चाहिए for YouTube और इस tool का नाम है Google Trends Google Trends आपने सुना होगा नहीं सुना तो मैं बता देती हूँ कि ये एक ऐसा tool है जहांपर आप different different search terms की different different topics का trend analysis कर सकते हो कि उनका time के साथ में कैसा trend रहा है और आने वाले time में भी कैसा trend रहेगा आपको simply trends.google.com पर जाना है normally आप Google पर Google Trends टाइप करोगे तो भी ये आपको मिल जाएगा तो आज हम तोड़ा सा देखेंगे कि इसको YouTube के लिए आप कैसे use कर सकते हो तो अब आपको करना गया है यहाँ पर आपको random topic जो आप चाहते हो कि आपकी इस पर video मुझे बनानी चाहिए वो topic आपको यहाँ पर जालना है जैसे कि अगर मैं यहाँ पर एक topic डालती हूँ जैसे कि what is issue चीक है यह मैंने topic यहाँ पर डाला explore पर हम click करेंगे और यहाँ पर आप देख पाओगे कि इस particular जो topic है इसका throughout the time कैसा analysis रहा है वो आ जाएगा अभी यहाँ पर आपको करना क्या है कि जो यहाँ पर past day आ रहा है इसको select करना है आपको 12 months में यानि 12 महीने का data हम यहाँ पर देखेंगे उसी के साथ ही जो India लिखा आ रहा है आपको इसको worldwide करना है अगर आपकी all over world में अगर आप target कर रहे हो ऐसा कुछ content बना रहे हो YouTube पर जो की all over world में आप चाहते हो कि लोग उसको देखे हैं जैसी language में जैसे English में हैं तो आप worldwide कीजिए अगर किसी specific language में बना रहे हो जैसे Hindi में बना रहे हो तो India select कर सकते हो चीक है and same like that उसी के साथ ही यहाँ पर all categories आ रहा है और यहाँ पर option आ रहा है तो trend यहाँ पर आप देख सकते हो कुछ इस तरीक का यह trend रहा है अब यहाँ पर क्या कर सकते हो आप एक topic को दूसरे topic के साथ compare कर सकते हो जैसे कि मैं यहाँ पर एक और topic डालती हूँ जैसे कि what is चीक है अब यह दो term यहाँ पर जो है और लोगों ने जादा पूछा है इसको थोड़ा सा और specific कर देते हैं जैसे कि जैसे मैंने एक topic यहाँ पर लिखा है quality backlinks और यहाँ पर मैं एक और कोई दूसरा topic लिखती हूँ जिसके साथ मैं दोनों को compare कर पाऊ जैसे कि यह देखिए मैंने यहाँ पर दो topic डाले हैं दोनों जैसे SEO से related हैं जैसे एक जगा मैंने डाला quality backlinks और यहाँ पर डाला sitemap.examl तो यहाँ पर आपको यह बताएगा कि इन दोनों में से जादा trend किसका अच्छा चल रहा है और यहाँ पर आप देखोगे तो quality backlink का trend अच्छा है as well as इसका forecast रही है कि time के साथ में यह increase होगा तो अगर आप कुछ ऐसा topic दून रहे हैं जिस पर आपको video बनानी चाहिए तो यहाँ से आप इसका analysis कर सकते हैं प्लस आप multiple topics निकाल के और यहाँ पर डाल के देख सकते हैं कि यूट्यूब पर उनका trend कैसा रहा है और time के साथ कैसा रहेगा तो YouTube पर अगर आप यह देखना चाहिए तो यूट्यूब पर अगर आप यह देखना चाहिए तो यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर कुछ न आपको related topics भी आ रहे हैं ऐसे कुछ terms भी जादा popular हैं चीक है तो आप उसके लिए भी यहाँ से देख सकते हो तो not just for the Google बट YouTube के लिए भी आप यहाँ से search कर सकते हो next free tool जो की आपकी YouTube की journey को और भी strong करेगा वो है social blade social blade एक ऐसा tool है जिससे आप अपने competitor का अपने खुद के चानल का analysis कर सकते हो वैसे हम खुद के चानल का analysis तो YouTube स्रूडियो से ही कर सकते हैं बट अगर आप social blade यूज करते हो तो आप किसी भी channel का एक rough analysis कर सकते हो अब rough analysis से मेरा मतलब है की free tool है और plus इसके पास real time data नहीं है तो 100% accurate तो नहीं होगा बट आस पास का आप analysis कर सकते हो something is better than nothing okay so आपको यहाँ पर क्या करना है जैसे not just YouTube बाकी platform पर भी आप अपने competitor का analysis कर सकते हो तो मैं यहाँ पर YouTube पर करती हूँ click और यहाँ पर मैं आड करती हूँ जैसे WSQTek है ना WSQTek हम सर्च कर रहे है first मैंने सर्च किया अगर इस नाम से multiple channel है तो आपके पास list आ जाएगी कि इन में से आप कौन सा जो है चैनल का analysis करना चाहते हो तो मैंने यहाँ पर WSQTek टाइप किया और यह देखिए यहाँ पर यह वाला चैनल आ गया है अभी यह जो यहाँ पर चैनल है इस चैनल का आप देख सकते हूँ कि टोटल अपलोड इतने हैं इतने वीडियो अपलोड़ेड है इतने subscribers हैं 2.67 million subscribers इतने video views हैं मतलब approximately 230 million around views है यह चैनल टाइप है जो क्रिएट किया था वो यहाँ पर आ रहा है उसी के साथ ही यहाँ पर इसकी basic ranking आ रही है estimated monthly earnings आ रहा है आप देखो कई बार इसी के मतलब यह समझ लो मिड में range होगी पर यह range बहुत बढ़ी है तो मैं 100% analysis नहीं कर सकते हैं हम यहाँ पर उसी के साथ ही इनका video का आप देख सकते हो stats आ रहा है कि कब इनों ने जो है video upload करी है और उसके साथ में किस date को इनके कितने subscribers व views हैं वो यहाँ पर आ रहे हैं monthly gain subscribers का यहाँ पर option आ रहा है और उसी के साथ ही अगर आप देखना चाहते हैं तो यहाँ पर future projections आ रहे हैं मतलब future में यह चैनल कैसा काम करेगा जैसे कि अगर हम देखें 10 million तक पहुंचने के लिए यह बोल रहा है कि हमें 2026 तक वेट करना पड detailed stats का option आ रहा है तो यहाँ पर video wise आपको analysis मिल जाएगा तो किस दिन WSQTek ने कौंसी video upload करी है कौंस कितने उस पर views हैं यहाँ पर पता चल जाएगा तो अगर आपको यहाँ आपका competitor है तो यहाँ पर एक साती आप देख सकते हो कि किस video पर इसकी जादा व्यूज आ रहे हैं उस video पर कितने comments हैं कितने उस पर जो है like ratio है rating का मतलब होता है 100% अब जैसे माल लो 50% अगर यहाँ पर होता तो इसका मतलब होता है 50% लोगों ने like किये video 50% ने dislike की है उसके साथ में आप यहाँ से यह analysis कर सकते हो कि कौन से ऐसी वीडियो जिन पर जादा व्यूज आ रहे हैं तो उनी वीडियो को आप भी बना सकते हो कुछ इस तरीके का आप analysis यहाँ पर कर सकते हो जाते हैं अगर अपने YouTube पर as well as other platform पर तो यहाँ पर आप क्या कर सकते हैं कि अगर आप YouTube पर लाइव जा रहे हैं उसी के साथ-साथ आप किसी और platform पर भी लाइव जाना चाहते हैं simultaneously तो यह platform is perfect for you and इस platform पर आप Facebook, YouTube और इवन जो अधर platform में जैसे Instagram हो गया तो यहाँ पर आप उनको लिंक करके तीनो चारों अकाउंट को और एक साथ लाइव जा सकते हैं चीक है तो जैसे आप यहाँ पर लॉग इन करेंगे आपको option में लेका live stream recording ठीक है on-air webinar यहाँ पर आप यह तीनों चीज़े कर सकते हो चीक है तो जब आप live stream पर click करोगे तो यहाँ पर आपको option मिलेगा कि pre-recorded video को आप live करना चाते हो या अभी करना चाते हो इसको चीक है तो create पर जब हम click करेंगे यहाँ पर destinations पूछेगा तो आप अपना Facebook page, LinkedIn page, YouTube, Twitter, Twitch, Hopin यह सारे जो हैं आप यहाँ पर add कर सकते हो even और किसी और account पर जाना चाते say you can go live, you can track your like engagements and सारी चीजें एक ही platform पर तो अगर multiple platform पर एक साथ live जाना चाते हो this is a perfect platform for you even वो आपको record भी करके देगा आपका live in a proper format उसको आप edit वगरा भी कर सकते हो उसी के साथ में एक और free tool है for those people जो की AI generated voice चाते हैं बट वो चाते हैं कि बहुत ही natural way में voice वो लगे बहुत जादा ऐसे fake नहीं लगे तो उसके लिए यह जो है naturalreaders.com यह है perfect platform यहाँ पर आप पहले चूस कर सकते हो अपने characters किस आवाज में आप जो है चाहते हो even इसमें एक child क बना रहे हो यह kids related content बना रहे हो तो आप यहाँ पर यह भी कर सकते हो चीक है even आपको यहाँ पर multiple languages मिल जाएंगी तो वो भी आप यहाँ पर चूस कर सकते हो तो यहाँ पर आपको क्या करना है सिर्फ अपना text जो है वो ब्रॉप करना है कुछ भी login बगरा करने की जुरत नही उसी के साथ ही अगर आप ढून रहे है कैसा टूल जो कि आपको फ्री में text to speech convert करके दे वो भी realistic voice में तो यह एक free tool है जिसका नाम है voice maker ठीक है यहाँ पर आप क्या करेंगे normally मैं आई हूं voice maker.in पर यहाँ पर आप अपना text जो है वैसे यहाँ यहाँ पर 250 जो characters है वो free में allowed है उससे जाद अगर आपको करना है तो आपको pay करना पड़ेगा बट आप इ जो ही वाला है वो हमने चूज किया और यहाँ पर convert to speech पर जाकर आप इसको preview भी कर सकते हो देख भी सकते हो और देन यू के डाउनलोड दिस एंपर यहाँ पर देना है तो वो भी जैसे आप यहाँ पर ब्रेक्टाइम ऐसे दे सकते हो उसी के साथ ही आप पाॉस भी यहाँ कर सकते हो वाल्यूम कैसी रखनी आपको वो कर सकते हो उसी के साथ ही आप इसको यह करके और डाउनलोड कर सकते हो डाउनलोड तो MP3 मैंने क्लिक किया और यह देखिए मेरी जो टेक्स्ट है वो यहाँ पर डाउनलोड हो गई है in the voice अभी I can use it in the videos and make some quality shots and videos उसी के साथ ही next मे मेरा फेवरेट और सबसे ज़्यादा मैंने जो परस्नली यूज किया है उस टूल की बात करते हैं और उसका नाम है OBS इवन अभी भी जो मैं आपके लिए विडियो बना रही हूं और इस पर्टिकुलर विडियो का जो स्क्रीन है वो मैं रिकॉर्ड कर रही हूं वो मैं OBS स आपको अपने लापटॉप में या कंप्यूटर में डाउनलोड करना पड़ेगा और इससे आप इजी ली अपनी स्क्रीन को रिकॉर्ड कर सकते हो इसका सेटप भी हमने डीटेल में बताया हूआ है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक वीडियो मिलेगी उस वीड से बनी है और यह एकदम मतलब एकदम फ्री टूल है तो जाहिए इस टूल को यूज कीजिए और लेट मी नो इन दा कॉमें अगर आप इस टूल को यूज कर रहे हैं या पर यूज करने के बाद आपके एक्स्पीरिंस कैसा रहा क्योंकि बहुत सारे लोग हम से पूछते है है कि माँ आप लोग यह जो स्क्रीन कैप्चडर करती हूव फो किस से करते हो तो दिस इस दा पूल सर यह हम करते है ओ बीएस में कई आपशन आप इसमें डिसले काप्चर का ऑप्शन है इस में इसमें खुब की फोटो भी जो है कैप्चर कर सकते हो जैसे लाइक दिस अगर add करके मैं यहां पर जैसे video capture device पर click करती हूं तो यहां पर आप देख सकते हैं यह camera भी यहां पर जो है इस तरह से on हो जाएगा and I can use this particular my image into that okay so अभी मैं screen capture कर रही हूं और जो मेरी जो picture है जो आप अभी देख रहे हो वो camera capture कर रहा है तो it's a good tool that you should use अगर आप ऐसी engaging videos बनाना चाहते हो उसी के साथ ही adobe का एक tool है जिसको आप video editing के लिए यूज कर सकते हो yes yes I know कि adobe जो अपना adobe premiere pro है या फिर adobe के जितने भी tools ने वो paid होते है but यह specific tool है adobe.com express adobe express is ऐसा tool है जो आपको free में most of the feature use करने देता है plus इसका interface भी काफी easy है simply आपको यहां पर जाना है और sign up करना है और आप mostly जो आपके adobe में आपको premiere pro में या audio editing अगरे के features मिलते हैं वो आप यहां पर use कर सकते हैं and not just the videos but also you can edit the image also तो मैं जैसे यहां पर login कर लेती हूं तो काफी easy इसका interface है add पर आप इसको click करोगे and you can choose कि किस तरह का video जो है download करना जाते हो जैसे YouTube video मैंने यहां पर select किया है और अभी आप यहां से अपनी device से upload कर सकते हो कुछ data even यहां पर आपको free जैसे tour भी मिलता है इसका इसका tutorial भी मिलेगा तो वो भी आप ले सकते हो और उसी के साथ ही बहुत सारा यहां पर जो stock वाला section है वो भी आपको यहां पर मिलेगा जो कि most of them in message वो free है जिसके ओपर यह crown वाली शेप आ रही है वो paid है बागी सब free है तो आप बहुत अच्छे-च्छे effects भी यहां पर डाल सकते हो इसको use कर सकते हो अच्छा अगर आप चाहते हो कि Adobe Express का हम complete tutorial आपके लिए लेकर आए और पूरा एक video बनाए इसके use पर तो comment section में हमें बताईए क्योंकि जितने साथ आप comments करेंगे उतनी जल्दी हम आपके लिए यह video लेकर आएंगे तो Adobe Express is great for video editing and photo editing अच्छा photo editing से याद आया तो एक और टूल है जिसका free version हम YouTube के लिए बहुत time से use कर रहे हैं और उस tool का नाम है canva.com येस YouTube का best friend that is Canva, Canva पर free में आप YouTube के लिए thumbnails, YouTube के लिए shots, YouTube के images, channel art, ये सारी चीज़ें बना सकते हो even और भी बहुत सारी चीज़ें जैसे अपना logo, अपने post, सब कुछ इससे आप create कर सकते हो Canva का free course इसी channel पर आपको मिल जाएगा, description box में से वो आपको पूरी वीडियो मिलेगी, एक ही वीडियो में पूरा Canva हमने सिखाया है, free course अवेलेबल है, जाईए, सीखिए और amazing content create कीजिए So, ये थे कुछ ऐसे free tools जिनका use करके आप अपने YouTube की journey को और भी जादा easy बना सकते हैं So, I wish you luck, I wish आप एक channel बनाएं, उसको grow करें, monetize करें और उससे काफी जादा personally, financially grow करें और by the way, अगर आप YouTube सीखना चाहते हैं, हमारे साथ, तो हमारा most watched course, YouTube course भी free में, WSQubeTek पर available है, description box में प्लेइलिस्ट का लिंक बल जाएगा, आपको जाईए, वीडियो देखिए, सीखिए YouTube और great content बनाएए, audience को educate and entertain कीजिए So I'll see you guys in next video, video अच्छे लगी तो like करना, तब तर keep learning